हेलो नमस्कार दोस्तों, राजस्थान के चूरू समाचार में आपका स्वागत है। चूरू के कोतवाली थाना क्षेत्र में घर से भागकर अपनी मर्जी से लव मैरिज करने का बड़ा ही मामला देखने को मिला है। दरअसल सीआई सतीश कुमार यादव ने बताया कि शाहीन के ताऊ अयूब ने बताया कि करीब छह महीने पहले उसकी भतीजी शाहीन 21 वर्षीय ने अपने घर से भागकर चूरू निवासी आदिल से लव मैरिज कर ली थी। परिजनों को इसकी जानकारी होने पर उन्होंने दोनों का निकाह करवा दिया। निकाह के बाद से ही पति पत्नी में आपसी मनमुटाव होने लगा था। शाहीन के पाँच साल का बेटा रिजैन भी है। उन्होंने बताया कि चार पाँच दिन पहले आदिल रात के समय घर पर आया था। उस दिन आदिल ने शाहीन के साथ विवाद किया, खुद घर छोड़कर जाने लगा तो उसके पीछे शाहीन भी चली गई, जिसके बाद परिजनों के लोगों ने समझाइश कर शाहीन को घर लेकर आए थे। इसी दौरान उसका छोटा भाई बुधवार सुबह उससे मिलने पहुंचा तो उसका मुख्य दरवाजा बंद था। इस पर पिछले दरवाजे से जाकर देखा तो शाहीन का शव मिला था। पीयर पक्ष ने शाहीन के पति पर घटना का अंजाम देने के बाद फरार होने का मामला दर्ज करवाया है। वहीं डीएसपी राजेंद्र बुनकर ने बताया कि सूचना मिलने पर मौके पर पहुंचे और एफएसएल टीम ने मौके पर पहुंचकर साक्ष्य जुटाए हैं। इसी दौरान परिजनों की रिपोर्ट के आधार पर मामले में अनुसंधान जारी किया गया है। सो दोस्तों, ऐसी खबरें दिखाना आपको विचलित करना नहीं बल्कि सचेत करना है ताकि समाज में घटने वाली घटनाओं से बचा जा सके। तो दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो के साथ। जय हिंद दोस्तों।